ओके, तो टॉकिंग वेरी जनरल, ठीक है, देखो जो मैं सबको बताता हूं, अगर हम लोग देखें, can someone tell me IAI का डेट्स कब है? IAI के डेट्स कब है एग्जाम के, एंड IFoA के डेट्स कब है? नाइन्थ, वेरी क्लोज। एंड इसका तो आई गेस ट्वेल्थ के आसपास होना चाहिए। कितना है? ट्वेल्थ है क्या? अच्छा फोर्टीन्थ लिखा है, थर्टीन फोर्टीन लिखा है, ठीक है, ठीक है। सो बेसिकली एवरेज में आप इन दोनों को अगर देखोगे तो रफली अठारह से बीस दिन निकल के आते हैं, ठीक है। अगस्त इकतीस का महीना है, अठारह से बीस दिन निकल के आते हैं, ठीक है। एकदम जनरल बताऊंगा कि क्या करना है और वो आप लोग सबको करना ही है, ठीक है। अब सबसे पहला चीज कि क्या डूज है और क्या डोंट्स है आने वाले बीस दिन के लिए, जिसका एग्जाम IAI से, जिसका एग्जाम IFoA से है। ऐसा क्या करें कि सर पास हो जाए? टेंशन बहुत है, कुछ ऐसा बता दीजिए जिससे हम लोग पास हो जाए, ठीक है। सबसे पहला, अपना सोने का जो हैबिट है उसको हम लोग को कंट्रोल करना पड़ेगा। मतलब छह घंटा से कम नहीं सोना है। अगर मान लो तुम लोग ये सोच रहे हो कि तुम लोग कम सो के पढ़ लोगे तो that is a waste of time. कभी-कभी मेरे साथ भी होता है, मान लो पांच घंटा सोया, साढ़े चार घंटा सोया, नेक्स्ट दिन का क्लास लिया हुआ नहीं लिया हुआ एक जैसा लगता है। That whole day is waste. Okay, that whole day is waste. So please have a sleep between six to eight hours. जो लोग इसको सेवन तक कर्ब कर पाए that is very good. Okay, बाकी पूरा टाइम मान लो अगर तुम ये जो कर रहे हो छह से आठ घंटा तुम जो सो रहे हो, उसके अलावा मैं तुमको बताता हूं two hours extra curricular activity. Extra curricular मतलब सर घर पे क्या एक्स्ट्रा करिकुलर हो सकता है? जैसे आ, तुम्हारा नहाना, खाना पीना, हल्का फुल्का ब्रेक, फोन, चैटिंग सब इसी में आ गया, ठीक है। अब अगर मान लो किसी फ्रेंड का फोन आ गया और अगर दो घंटा उससे बतियाने में लग गए कि मेरा तो ये हुआ है, मेरा वो नहीं हुआ है, सर ऐसे हैं, सर गंदे हैं, ठीक है, मैंने इनको आता नहीं है, एग्जाम का टेंशन हो रहा है, ये बकवास बात है सबसे पूरा, ठीक है। Now is not the time, now is कि फोन रखा, जो पॉइंट था क्लियर किया और बात खत्म। दो घंटा मान लो इसका, ठीक है, तो मोटा मोटी तुम लोग देखोगे चौबीस में दस घंटा के अलावा पूरा चौदह घंटा किताब लेके भी नहीं रखना, पूरा पढ़ना है, ठीक है। अभी अगर मन में ये ख्याल आ रहे हैं कि बर्फ के वादियों में चले जाएं, बहुत स्ट्रेस हो गया, दो दिन ब्रेक ले लेते हैं, चिल आउट कर लेते हैं, this is not the time. Enjoyment कब करना है, that is very important, ठीक है। When I was in CA final, November 2019 attempt, for the last three months, I used to study 18 hours, 20 hours every day, every day, ठीक है। Every day means every day. रोना आ जाता था लेकिन पढ़ा नहीं छोड़ता था। एक दिन में चार सब्जेक्ट पढ़ना, एक जैसे कॉस्टिंग मान लो पंद्रह दिन में मैंने खत्म किया था, सात वीडियो, आठ वीडियो, दो दो तीन तीन घंटे का फास्ट फॉरवर्ड करके देख रहे हैं, ठीक है। How much you are covering, देखो ये बहुत सब्जेक्टिव है, ठीक है। मैंने अभी तक आपका सिलेबस पूरा एक बार हो जाना चाहिए, ठीक है। एंड अभी ये जो बीस दिन है, ठीक है, उस पर आ रहा हूं धीरे धीरे करके। सबसे पहले तो कॉपी, क्लास कॉपी से डंके की चोट में बोल सकता हूं, अस्सी से पिचासी नंबर अगर नहीं आया तो जो बोलोगे वो करूंगा। कैसा ही टफ पेपर दे दे, इतना चीज करवाया, कोना कोना छान के करवाया है। As a student you might feel that यार ये वाला टॉपिक छोड़ के जा रहे हैं, हल्का सा डर सा लग रहा है। एज अ टीचर ढाई सौ बच्चे हैं ग्रुप में, टू फिफ्टी, वो वो फियर ढाई सौ गुना पड़ जाता है, बढ़ जाता है कि यार ये टॉपिक छुड़वा रहे हैं, अगर आ गया तो सोचो क्या होगा। तो that fear is two fifty x for me. तो इसीलिए कोई भी ऐसा टॉपिक पहला बात छुड़वाते नहीं है, ठीक है। और ऐसे करने को देखो अंत नहीं है, ऐसे करने को कोई भी चीज का अंत नहीं है, ठीक है। तो there is extensive coverage. तो कॉपी वाला पार्ट एंड सारा Classes का जो नोट्स है उसको तो एकदम पूरा बढ़िया से करना है, ठीक है। Special request to all the IAI students कि अभी आप लोग को कंपाइलर सॉल्व नहीं करना है, ठीक है। जो उसमें सम्स वगैरह देख के रखे हैं, जो जो एकदम नहीं बन पा रहा है वो सब करो। उसके अलावा आप लोग को पूरा दिन, full day you need to solve IAI का पेपर्स। मैंने सबको आईएआई स्पेसिफिक मटेरियल भेजा है हार्ड कॉपी में। लास्ट टेन टर्म्स का पेपर एकदम पूरा सॉलिड होना चाहिए, इसको इंटू टू टाइम्स कर लो, ठीक है। ये वाला सब आईएआई के स्टूडेंट्स को बोल रहा हूं अलग से, ये करना ही करना है। अब इसमें जब आप देखोगे कुछ कुछ क्वेश्चंस बहुत वेग है, मैं समझा भी दूंगा फिर भी लगेगा कि नहीं समझ में आ रहा है। एक बार के लिए उसका प्रोसेस को हम लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा। कुछ कुछ क्वेश्चंस है ऐसे CM1 में, ठीक है। तो वो क्या है कि हो सकता है चांसेस बहुत कम है कि रिपीट हो, बट रिपीट हो सकता है। प्रोफेशनल एग्जाम का नेचर ही ये है, जो तुमको लगता है कि नहीं आएगा और वही एग्जाम में आता है। That is the best part about this, that is how they make the exams competitive.
अगर मान लो अभी तक किसी ने वर्ड में प्रैक्टिस स्टार्ट नहीं किया है तो उससे बड़ा गधा नहीं है, एग्जाम दो ही मत, ठीक है। डेली एक से दो घंटा, देखो वर्ड एक ऐसा चीज है ना जो बल्कि मान लो तुम लोग सम सॉल्व कर रहे हो, शिवांगी मैम का वीडियो देख लिया एमएस वर्ड का, चार पांच दस जितना भी क्लास है, उसके बाद में जब मान लो सम्स कर रहे हो तो उसी में तो वर्ड आ गया ना, कॉपी में नहीं सॉल्व करके वर्ड में सॉल्व कर रहे हो। आज तक मैं ये बोलते आता था कि भाई वर्ड को अलग से टाइम दो, अलग से टाइम क्या होता है, मतलब अब बेसिकली कॉपी हटा दो। बोलने का मतलब ये now is the point when you should use zero percent of your copy and whatever you are solving you should solve it in MS Word. शुरू शुरू में प्रॉब्लम्स होंगे, दिक्कत होंगे, बट जो भी शॉर्ट फॉर्म में आप लोग जो भी लिखते हो वो वर्ड में लिख के देखो। पूरा माइंडसेट वर्ड के हिसाब से काम करना चाहिए with some rough sheets, with some rough sheets in your hand. Okay, rough sheet में क्या रफ जो भी कैलकुलेशन वगैरह है, बट सारा वर्ड पे करो अब। तो वर्ड पे अभी टाइम आ गया कि वर्ड पे करने का। आईआई वालों को बोल रहा हूं, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये आईआई स्पेसिफिक वाले लोगों के लिए है, ये अलग से वो लोग को टाइम स्पेंड करना है, ये अलग से वो लोग को टाइम स्पेंड करना है, ओवर एंड अबव जो बोल रहा हूं, ठीक है। वो लोग ने प्रिपरेशन भी वैसा ही किया होगा। ये एक हो गया। उसके बाद में आते हैं Excel में। है क्या भाई Excel में? क्या है Excel में? एक पतला सा बुक है, एक पतला सा बुक दिया है मैंने। जो क्लास में ओवर एंड अबव नॉलेज है वो ठीक है, बट है क्या Excel का कंटेंट में बताओ तो, है क्या दम Excel के सिलेबस में? लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो क्या है कि वो जो बुक अभी है उसको पूरा बिना देखे एक बार पूरा बनाना ही है भाई। अट्ठारह दिन है, हफ्ता भर तो दोगे Excel को अगर रेशियो में जाए तो, और वो बुक जितना भी Excel का कंटेंट है उसको अपने एक हफ्ता में कर सकते हैं पूरा बढ़िया से बिना देखे सॉल्व, ठीक है। अभी घबराने का टाइम नहीं है कि क्या होगा क्या होगा, पेपर टफ आ गया तो फेल हो गए तो हो गए तो हो गए। एकदम पूरा मैच को एंड तक लेके जाओ, एंड तक मतलब एकदम एंड तक हिम्मत नहीं हारना, एकदम अच्छा खाना है, ठीक है। मैं ये मैं ये बहुत फॉलो किया था, मैं मेरे से बड़ा फूडी तुम लोग देखे नहीं होगे। मेरे को स्ट्रीट फूड रेस्टोरेंट का खाना इतना पसंद है, मैं तीन महीना सब छोड़ दिया था, ना भूख लगता था ना प्यास लगता था, नींद ना, ना नींद आता था। मान लो आज कॉस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो एकदम पूरा पूरा एकदम रात में वही चीज आ रहा है, मतलब घूम रहा है मेरे दिमाग में वही सब।
अभी भी मेरा एग्जाम है, सेवेंथ को है, मैं पढ़ूंगा लास्ट का, अभी मैं बस इस वीक तक पूरा सब कुछ करवा के मैं पढ़ूंगा, उसके बाद Classes कम हो जाएंगे। तो पॉइंट वो नहीं है, पॉइंट है कि आप लोग अभी 20 दिन में क्या करते हैं, पहले जो किया वो किया, अभी इस 20 दिन में क्या करते हैं वो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो किसी का जॉइंट लाइफ नहीं हुआ है, मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, एवरेज स्टूडेंट का क्या होता है इस टाइम तक, ठीक है। मान लो जॉइंट लाइफ नहीं हुआ है, कंपीटिंग रिस्क में हल्का फ्रिक्शन आ सकता है, ठीक है, ये सब बहुत कॉमन पॉइंट्स हैं जो स्टूडेंट एक स्ट्रगल करता है। आप देखेंगे जो लिस्ट है, जो लिस्ट ऑफ वीडियोस है, उसमें towards the end revision classes हैं, उसमें towards the end revision classes हैं, वो सबको देखना है। जो जो पॉइंट पे आपको फ्रिक्शन आएगा ना, वो सब मैंने उसमें डिस्कस किया है पूरा। देखेंगे जब CT5 वाला पार्ट नीचे खत्म हो रहा है, उसमें बहुत सारे रिवीजन Classes हैं, तो रिवीजन क्लास को पूरा देखिए, ठीक है। The study should be dynamic. 6 mock डाल दिया हूं, 6 मॉक डाल दिया हूं। ट्राई करो कि और एक वीक के अंदर में इसको पूरा खत्म कर लो, इसको पूरा खत्म कर लो। प्लानिंग तो यही चल रहा है कि 2 से 4 और डालूंगा, ठीक है, मतलब या तो 2 सेट या फिर 4 सेट, मैंने I mean या तो एक सेट या फिर 2 सेट डालूंगा और ए बी ए बी। तो नेक्स्ट वीक तक टारगेट करो कि इसको पूरा मॉक को तो दे के रखें, तो समझ में तो आएगा कि पेपर खत्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। There are some changes in the, uh, like there are some changes, uh, in the IFoA exam pattern. Okay, today we have uploaded the today we are going to upload on IFoA important update, and tomorrow we are going to upload IAI important update. Watch that video to the end. ठीक है, आज मैंने ग्रुप में एक सेक्शन 1 भेजा है, that is totally new. Section 1 मैंने जो भेजा है, तो थ्योरी चैप्टर जो है ना, थ्योरी चैप्टर तगड़ा है ये थ्योरी चैप्टर एकदम। 8 से 10 नंबर का क्वेश्चन आ जाता है इससे, 6 से 8 रफली। तो इतना महीना पढ़ा, सोचो इतना महीना पढ़ा 94, 92 मार्क्स के लिए, 8 नंबर तो यहां पर है। कितना क्वेश्चन होगा हार्डली इसमें 10-15 क्वेश्चन होगा। 3-4 बार पढ़ोगे काम हो जाएगा, मतलब 5 से 6 घंटे ज्यादा का काम नहीं है। स्प्रेड करके पढ़ो, डेली 2-2 3-3 घंटा थ्योरी को, तो देखो मार्क्स उठेगा। रीड द कमेंट्स, हर क्वेश्चन में मान लो 10 क्वेश्चन है, 100 नंबर का पेपर होता है तो एवरेज में 3 से 4 मार्क्स का कमेंट्स होता है। अगर पूरे पेपर में देखे तो रफली 30 marks of the paper is comments. So how to answer the comments, read all the comments. मैंने समझ रहे हो कहां प्रॉब्लम आता है, मार्क्स क्यों नहीं उठ पाता है, ठीक है। तो these things are very important for you. And CM1 में है क्या, लास्ट टर्म का CM1 का पेपर देखो, एक घंटे में बन जाएगा। मैंने क्या पेपर दिया था भाई, वैसे नहीं बोल रहा हूं, मतलब अभी जो आ रहा है पेपर, ठीक है, मैंने वैसा कोई डरने वाला बात नहीं हो सकता आपके यार बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी दे दे तो बात अलग है, ठीक है, बट एकदम अच्छे से करना, ठीक है, that is very important and you should always prepare marks wise. अभी जैसे 20 दिन बचा है फॉर एग्जाम्पल, डिवाइड कर लो, 20 दिन को डिवाइड कर लो 200 से, ठीक है, तो कितना आ रहा है, 10 मार्क्स पर डे। अब जो पढ़ा फाइनल है भाई, अब क्या सोच रहा है, अब इसके बाद भी रिवीजन होगा क्या? नहीं, अब जो पढ़ लिया वो फाइनल है। नहीं समझा क्या? अब जो पढ़ लिया वो फाइनल है, बस अब एग्जाम में ही देना है सीधा इसके बाद में। तो ये जो दो 10 मार्क्स पर डे है, इसको देखो ब्रेक कैसे करना है अपने को, ये चीज मेरे को बहुत हेल्प किया, ठीक है। तो रफली मान लो इसमें 1 वीक फॉर Excel, ठीक है, तो करीब करीब मान लो 12-13 दिन आपके पास बचेगा पेपर ए के लिए। तो जो पेपर ए है उसमें जो फर्स्ट जो पार्ट है, जो सर्टेन वाला जो पार्ट है, बेसिक्स हो गया, ठीक है, लोन शेड्यूल प्रोजेक्ट अप्रेजल हो गया, हो सकता है प्रोजेक्ट अप्रेजल थोड़ा बच जाए, प्रोजेक्ट अप्रेजल बॉन्ड्स हो गया, ठीक है, बॉन्ड्स हो गया क्योंकि बॉन्ड्स में दो पार्ट है, टर्म स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। क्या आ रहा है यहाँ पर, कितना दिन आ रहा है ये, 5 दिन हो गया, देख लो 5 दिन हो गया ये, जिसमें Excel तो काउंट ही नहीं कर रहा, जो आपको डेली करना है। अरे भाई ये जो अभी अपने देख रहे हैं 7 दिन, इसको मैंने ब्रेक करो, एक दिन में 10 से 12 घंटे का आउटपुट, मतलब 4 घंटे का Excel, and I am not counting that MS Word, वो तो, वो तो अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब आप कॉपी हटा दो तो जो 8 घंटा जो पेपर ये अपने दे रहे हैं, 8 से 10 घंटा जो अपने पेपर ए को दे रहे हैं, उसमें पूरा टाइम वर्ड चलना चाहिए। देखो तो एक हफ्ता में हाथ बैठता है कि नहीं बैठता है। सर हम तो अभी तक स्टार्ट नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है, अभी करो, कितना ही क्लास है भाई, फटाफट देख के खत्म करो। ये देखो ये हो गया, इसमें एक और दिन मान लो टर्म स्ट्रक्चर को अगर मान लो एक और दिन मान लेते हैं, तो मोटा मोटी मैं तुम लोग को जो जानता हूं, मैं जितना जानता हूं, ठीक है, अभी कुछ नया मत पढ़ना, अभी कुछ नया मत पढ़ना, ठीक है। तो मोटा मोटी ये 6 दिन से ज्यादा का खेला नहीं है, 6 दिन से ज्यादा का ये खेला नहीं है, देख लो, जिसमें टाइम बचेगा सर प्रोजेक्ट अप्रेजल में तो 40 सम है, एक सम को करने में हमको तो एक घंटा लग जाता है, पूरा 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 करने बोला कौन है अभी? क्या सारा सम्स करेंगे? नहीं, टॉपिक वाइज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल एनपीवी आईआरआर, इस पे एक बढ़िया सा सम उठाया, दो तीन तो सम किया, खत्म। डिस्काउंटेड पेबैक पीरियड, दो तीन तो सम उठाया, किया, खत्म। तो टॉपिक वाइज प्रिपरेशन करना है। सर ये वाला सम पहले बहुत डिफिकल्ट था, मार्क कर लिए, इस सम को अभी करना है। तो this should be the preparation. Sir हमको ना बॉन्ड्स में बहुत दिक्कत होता है, हम सच बताएं हमको बॉन्ड्स में बहुत दिक्कत होता है, ठीक है। एक सर्टेन लेवल तक ही टाइम देना। अगर तुम एक हफ्ता बॉन्ड्स में लगा दिया ना अभी, तो तुम्हारे से बड़ा बेवकूफ और कोई नहीं है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए, जैसे समझ गया नहीं, देखो टेन मार्क्स पर डी, लॉजिक लगाओ, टॉपिक वाइज पढ़ो, ठीक है। तो ये मान लो हो गया, उसके बाद बचा क्या, फिर कंटिजेंसीज वाला पार्ट में बेसिक्स, एनपीआर, जीपीआर, जीपीआर बड़ा है बोल के दो दिन, ठीक है, competing risk, joint life, profit testing, देख लो एक दो तीन चार पांच छह सात, थर्टीन डेज। बहुत बार होगा पढ़ने का मन नहीं करेगा, इच्छा नहीं करेगा, कोई दिक्कत नहीं है, दो घंटा मूवी देख लो, मतलब चीज को समझो, एक घंटा सो जाओ। तुम लोग समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? अरे भाई चौदह घंटा बच रहा है, उस चौदह घंटा में मान लो कॉलेज, तुम लोग बोलोगे भैया कॉलेज है, थोड़ा दिन एडजस्ट करो ना कॉलेज को, मतलब थोड़ा अभी इस पे पूरा ध्यान दो। कॉलेज फिजिकल होता तो, तो मिस नहीं करते थे क्या? ऐसा तो नहीं है कि हर बच्चा का हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस रहता था, कभी तो ऐसा नहीं हुआ। अभी देखो यही तो बात है ना, टाइमिंग का ही सारा खेला है। फिर जब ये वाला एग्जाम खत्म होगा, जैसे तुम्हारा कॉलेज का एग्जाम आएगा, उस समय क्या उसको थोड़ा इंपॉर्टेंस देना। तो ये चीज बैलेंस ही तो करना पड़ता है, ठीक है। तो अभी से भी मतलब बीस दिन बहुत होता है, ट्रस्ट मी, बीस दिन बहुत होता है, ठीक है। तो वैसा कोई बात नहीं है कि अभी हो गया है ये टर्म देख लेते हैं, अगला टर्म अच्छे से कर लेंगे। अच्छे से करिए, अच्छे से करिए इसको। इसको कॉलेज के एग्जाम्स है अट्ठाईस से फिफ्थ तक, तो बेटा I guess आपका थोड़ा स्पेशल केस है। अगर आपका कॉलेज के बीच में एग्जाम पड़ रहा है तो I guess आपने वैसे ही प्रिपरेशन किया होगा लविश, एंड आप तो काफी टाइम पहले से पढ़ रहे हैं। You have taken I guess two to three attempts and you have not, you have, I guess you have, you haven't given the exam, तो I guess you should have prepared like that only. अगर ऐसा किसी का स्पेशल केस आ रहा है कि कॉलेज एग्जाम एकदम आसपास में, तो I guess आप लोग नीचे को टेक फॉर किया होगा। That that is a very special case, okay. I teach, So I teach and I know my exam is on 7th. Shivangi ma'am teaches, she knows that the exam is on 27th. So she might have planned accordingly, na? So this is a very generic. So for example, even if you're spending around 7 to 8 hours on paper every day, your typing is going to be superb. Okay. And you can cover these topics. Don't go for full sums. You uh, let's say suppose even after this, if you know, if you have confidence in the basics, okay, you, you have a lot of confidence. So you will save time here. And if you have a lot of uh, confusion in competing risk, you can invest that time here, but up to a certain level. अब जैसे मान लो किसी बच्चे को ये लग रहा है यार मेरे को तो बस खाली कंपीटिंग रिस्क करना है, बाकी सब तो मेरा हो गया है। This should not be the thing. Prepare marks wise. हम लोग को सीए में फर्स्ट डे एक बात समझाया था, बोला 100 नंबर का टीचर का किताब का फर्स्ट पेज में लिखा हुआ था, बोला 100 नंबर का करके 45 नंबर लाने में कोई बहादुरी नहीं है, ठीक है। बोला अगर पेपर 80 नंबर का किया और उसमें अगर 65 आया तो तुम्हारा एग्जेम्पशन आ सकता है। माने इतना स्ट्रांग होना चाहिए जो पार्ट जो तुमको अच्छे से आता है उसको बहुत स्ट्रांग कर लेना चाहिए, ठीक है। And it it and it actually works. The student those are aiming for perfection, जैसे मतलब अगर तुम्हारा बहुत अच्छा प्रिपरेशन है, माने तुम बहुत अच्छे सारा चीज किए है, तुम्हारा बात अलग है। बट अगर नॉर्मल नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस का बात करें तो प्लीज जैसे मान लो हो सकता है जॉइंट लाइफ में हल्का फ्रिक्शन आए एक दो सम में, एक बार के लिए उसका प्रोसेस को देख लो अभी के लिए। एग्जाम के बाद you have lot of time to invest in joint life और कंप्लीट, बट एक बार के लिए अभी मैंने ऐसा कभी मैं प्लान बनाना कि मेरा मान लो ये दोनों पोर्शंस बचा हुआ है तो इसमें भी हमको सेवन डेज देना है, नो। अब क्या है कि अब एलोकेट प्रॉपरली करना पड़ेगा, अब एकदम पूरा प्रॉपरली एलोकेट करना पड़ेगा। When the, in September 2016, September 2016 I had very less time. ये सितंबर वाला टाइम है ना, बहुत कम टाइम होता है। I had very less time, I need to give uh, CT 4 and 6. At that time the syllabus was huge and उतना कोई गाइड में सब सेल्फ पे पढ़ा था तो उतना कुछ नहीं था, ठीक है। CT 4 and 6 मेरे बहुत सारे पोर्शंस इस समय तक बाकी थे, ठीक है। अभी जैसे मान लो CS2 कोई करता है तो उसके लिए हो सकता है एकदम संग में हम लोग पढ़ाते हैं, प्लस काफी एडवांस हुआ है ट्रेनिंग कोचिंग एंड ऑल, तो 4 एंड 6 मान लो मेरे को पता था कुछ कुछ पोर्शंस मेरे छूट रहे हैं, बट मेरे को ये पता था कि 80 नंबर का पेपर मेरे को बहुत अच्छे से करना है, तो एकदम लॉजिक लगा के अपने को उस तरीके से भी सोचना है, ठीक है। अगर कुछ बच गया है तो बाकी चीज को पहले अच्छे से कर लो, और अगर मान लो तुम्हारा प्रॉफिट टेस्टिंग जैसा टॉपिक छूट रहा है, तो इसके बिना तुम कुछ कुछ चीज ऐसा है उसके बिना तुम जीत ही नहीं सकता है, जैसे ये वाला part, GPR, and in fact professional में कोई एक टॉपिक हल्का हो तो समझ में आता है, वो सबके लिए बहुत नॉर्मल सा बात है कि यार कोई एक टॉपिक मेरा हल्का रह गया है, बट ऐसे तुमको अगर सब में प्रॉब्लम हो रहा है ऐसा नहीं होता जनरली। मैंने ऐसा नहीं होता कि तुमको सारे टॉपिक्स में बहुत प्रॉब-, बहुत इश्यूज इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। तो क्या है कि वो रिवीजन करने से फ्रिक्शन क्लियर होता है, and you can revise with my fast track revision videos that is there at the end of the, uh, syllabus. Okay, towards the end of the syllabus you will find there are a lot of fast track videos. Okay, so you all can watch that as well. But think this कि आपको 200 नंबर का पेपर करना है तो उतना ही टाइम एलोकेट प्रॉपरली करना है, and then you will see that there are some of the portions जो हो सकता है एग्जाम में बैठने तक भी आपका उतना नहीं क्लियर हो, and majority of the portion is very strong. Okay, तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखना कि, आ, मतलब जैसे कंपीटिंग रिस्क है, हाँ, तो दिया बंसल it will always be there. You, uh, sometimes you will feel that, uh, you are not that confident in some of the topics. So let's say suppose if you are revising basics, okay, so you have a very strong hold in the basics part. You can save 1 hour and you can invest here, but you will not revise basics. That is not the strategy. Just being overconfident in the topics you know, that is that, and वहीं पर प्लान सारा गड़बड़ होता है। अ-, अभी इस टाइम में फ्लो में आना जरूरी है, एंड फ्लो में आने के लिए क्या, आप अगर मॉक दोगे तो आपका पूरा सिलेबस एक बार में रिवाइज होता है, ठीक है। मॉक देने से क्या होता है, पूरा सारा चीज एक बार में रिवाइज होता है। तो these things are important, इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या है कि पूरा सिलेबस को एज अ होल देखिए एंड पूरा एंड तक गेम को लेके जाइए। ऐसा हो सकता है आपके साथ में कि आपका एक एग्जाम अच्छा चला जाए, एक एग्जाम खराब जाए। दोनों एग्जाम इंडिपेंडेंटली सोचना है, ए है और बी है। अगर तुम लोग ए का इफेक्ट को बी में ले आए, फिर बी का इफेक्ट को ए में ले आए, बेसिकली फर्स्ट एग्जाम जो हो रहा है अगर तुम उसका इंपैक्ट को बाकी सब में ले आए तो तुमसे बड़ा बेवकूफ और कोई नहीं है, ठीक है। आज जैसे तुम लोग मान लो दो पेपर तुम लोग दे रहे हो, जैसे ए और बी, कोई बच्चा दो एग्जाम दे रहा है मतलब उसका चार हो गया। बहुत कॉमन प्रैक्टिस है दो एग्जाम देना। बहुत सारे, अ, ऐसे होते हैं, हर एग्जाम का स्ट्रक्चर ऐसा है, जैसे सीएफए में होता है एएम पीएम, ठीक है। तो लेकिन अगर तुम लोग ऐसा सोच लोगे कि भाई आ, मेरा तो ए अच्छा नहीं गया, अब तो हम पास नहीं होगा अगला टर्म, नहीं, पहले पूरा एग्जाम दो, उसके बाद अपने देखेंगे, ठीक है, because you don't see the general scenario. And अभी फ्रेंड्स लोग से जितना कम बात करो उतना बढ़िया है। सारे अपडेट्स Telegram में आ रहे हैं, जस्ट फॉलो द, uh, अपडेट। अगर कोई बच्चा ये बोलता है कि मेरा ये हो गया वो हो गया, कुछ दिमाग मत लगाओ उतना, यानी जितना कम हो सके अपने आप को अपना दायरा में रखो, ठीक है। This is the time. And एक और बात, ठीक है। अब जैसे आप लोग के पास में कंपाइलर है, ठीक है, जस्ट देखो ये तुम लोग का खुद का एनालिसिस होना चाहिए, ठीक है। ये सब मैं अब क्या बताऊं, अब लास्ट कुछ टर्म से देख लो कि क्या क्या ऐसा टॉपिक है जो आने के लिए एकदम पूरा तड़प रहा है, ठीक है। I will also try to help you out in the group with this. तो क्या है वो सब पे हल्का सा थोड़ा सा स्ट्रेस देके वी कैन स्टडी. वैसे तो देखो आइडिया सबके पास में ही है, प्रॉफिट टेस्टिंग वगैरह, और मतलब जैसे कुछ कुछ ऐसा चीज है जो आपको पूरा हेल्प कर सकता है कि इसमें मार्क्स अपना कट ही नहीं सकता, जैसे प्रॉफिट टेस्टिंग है, सेम टाइप का सम पूरा बुकलेट में दिया हुआ है, एक चेंज नहीं है, एक चेंज नहीं है। मतलब 20 नंबर का आ जाए, 25 नंबर का आ जाए, थ्योरी को अच्छे से पढ़ना, ये चीज समझो कि क्यों 100 नंबर का पेपर करने के बाद में भी 60, 65, 70 आ रहा है, ठीक है। तो ये ये सब जो मैंने आपको एरियाज बताया, कमेंट्स पढ़ना, थ्योरी वाला, इसलिए आज मैंने आप लोग को भेज दिया, ठीक है। तो it is not that difficult. And एक बात और बता देता हूं, कभी भी मन में ये ख्याल अपने अंदर से नहीं लाना कि भाई नेक्स्ट अटेम्प्ट में अच्छे से दे देंगे। रोड ब्लॉक्स बहुत सारे आएंगे, CM1 है, 2 है, CS1 है, 2 है, CP1 है, तो ये सब क्या 5 तो पिलर्स हैं। ये अगर आप क्रैक करते हो ना, आपको एक बहुत हद तक कॉन्फिडेंस बढ़ता है। ये मेरा खुद का रीजन है कि मैं हमेशा क्यों CM1 पहले देने बोलता हूं, ये मेरा खुद का रीजन है जो मैंने खुद एनालाइज किया है, ठीक है। बाकी लोग क्या करते हैं मेरे को पता नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से CM1 is the perfect exam जिससे एक स्टूडेंट को स्टार्ट करना चाहिए अपना करिकुलम, ठीक है। क्योंकि इसमें सब लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई भी करते हैं, कंटेंट भी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। एंड अगर इसका सबसे बड़ा बात पता है क्या है, बहुत ज्यादा एनालिटिकल वाला चीज नहीं है, मतलब इट्स ऑल अबाउट प्रैक्टिस। तो अभी 18 से 20 दिन बचा है, we can do a lot of practice, okay, we can do a lot of practice. जितना हो सके प्रैक्टिस करो, जितना हो सके प्रैक्टिस करो, दैट इज द ओनली. अभी मान लो अगर कोई आप लोग को ये बोल रहा है अब तो एग्जाम आ गया, आप देख लेंगे, चिल करना, नो नो, घर में टीवी चल रहा है बंद कर दो। सर मेरा घर में शोर होता है, मेरा दो ही रूम है घर में, मेरा एक ही रूम है। I have stayed in one bedroom flat, 5 people, 5 जन हम लोग एक कमरे में रहते थे, ठीक है। वो जो बल्ब होता है ना, बल्ब जैसा पिक्चर में दिखाता है ना कि वो लाइट नहीं था, वो छोटा सा बल्ब में मैंने पढ़ाई की है। वो सब रीजन बकवास बात है वो सब, ठीक है, वो सब पूरा बकवास बात है। तुमको अपना पता होना चाहिए कि तुमको किस टाइम में पढ़ना है, किस टाइम पे घर में शांति रहता है, ठीक है। ये सब तुम्हारा अपना तुमको सोचना पड़ेगा। तो ये सब सब बकवास बात है कि सर घर में वैसा माहौल नहीं बन पा रहा पढ़ने का, तो माहौल नहीं बनता कभी भी पढ़ने का, ठीक है। तो ये सब क्या है, तुम लोग को अपना खुद से देखना पड़ेगा। एंड स्पेशल स्ट्रेस जो आप लोग अभी मान लो किसी का सारा सिलेबस लग रहा है अच्छे से हो गया, कंपाइलर वगैरह, तो what you all can do is आप लोग असाइनमेंट्स तो पक्का से करके जाना, इंटू वन इंटू टू ऐसे करके आपको 5 ठो मिलेंगे। तो ये बेसिकली आप लोग आई गेस 2 दिन में कर सकते हो, 2 डेज मैक्सिमम, मैं आपको बता रहा हूं मैक्सिमम।
maximum two days. Now अगर किसी को लग रहा है उसका पेपर बी हल्का कमजोर रह रहा है तो वो किस तरीके से पेपर बी को एनहांस कर सकता है? There are Y assignments, mock papers हैं, स्पेसिमेन पेपर्स हैं, मैं भेज दूंगा, ठीक है। लास्ट फोर टर्म्स के एग्जाम पेपर्स हैं, ठीक है। So there are lot of resources. And दो टाइप के बच्चे होते हैं। पहला टाइप का बच्चा क्या करता है, जब सम को देखता है तो उसको रीड करके एनालाइज करके खुद से करने का ट्राई करता है। और दूसरा टाइप का बच्चा क्या करता है, वो खाली देख लेता है, हाँ मैम ने ऐसे से कराया है, मेरे को ऐसे से करना है। अब एग्जाम में हल्का सा भी अलग आ जाता है ना, तो वो दिक्कत देता है उसको, वो दिक्कत देता है उसको, ठीक है। और एक बात मैं तुम लोग को बताता हूं, जैसे ये वाला जो पॉलिसी है, मतलब सीपी टू में बहुत काम आता है, जो आपका Modelling है। लाइक अगर मान लो बहुत सारे चीज है, ठीक है, सम के बहुत सारे पार्ट्स हैं, आपको कोई एक पार्ट नहीं आ रहा है, just for sake I am telling you, कोई एक पार्ट नहीं आ रहा है, उसको छोड़ के आगे बढ़ जाओ। ये सब बहुत कॉमन चीज है, ठीक है, उसको छोड़ के आगे बढ़ जाओ। माने पेपर को पूरा अच्छा तरीके से रीड करना, पेपर को पूरा अच्छा तरीके से रीड करना एंड पेपर को अच्छे तरीके से रीड करके सबसे पहले ये जानना कि भैया कौन सा ऐसा पार्ट है जिसमें मेरे को एकदम बढ़िया से आता है। लास्ट टाइम जब मैंने CM1 का पेपर देखा, मैंने पेपर देखते ही अपने दिमाग में एक चॉकआउट किया प्लान कि यार देख इसके बाद ये होना चाहिए, इसके बाद ये होना चाहिए, ठीक है। उस समय एकदम भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। एंड अगर मान लो आपका कंटेंट जितना स्ट्रांग होगा ना, कंटेंट आपका जितना स्ट्रांग होगा ना, आपको एग्जाम में उतना ही कॉन्फिडेंस आएगा। एंड कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आप लोग मॉक देंगे। अभी डरिए मत, आज ही एक मॉक दीजिए, मॉक दीजिए, तब आपको समझ में आएगा कि आपका कहां पर गलती हो रहा है, क्या हो रहा है। पूरा पेपर को एक संग जब सॉल्व करेंगे तब समझ में आएगा, ठीक है। So it's very important that ये बीस दिन में एक भी दिन वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल जो भी फिलोसॉफी है लोगों का रहने दो, ठीक है। हार्डवर्क का सब्स्टिट्यूट कुछ भी नहीं है। हल्का दिमाग लगा के पढ़ाई करो, टाइम को एलोकेट करके पढ़ाई करो, ठीक है। वरना ऐसे देखो कि एक टॉपिक रिवाइज कर रहे हो और पूरा टाइम निकल गया, वैसे नहीं होना चाहिए। एकदम इफेक्टिव पढ़ाई होना चाहिए कि भाई इतना दिन है, मेरे को ये टॉपिक को इतना दिन स्पेंड करना है। मैंने आपको बेसिकली एक पूरा एक रफ एक आपको आइडिया दे दिया है, पूरा तो पूरा आपको एक रफ आइडिया दे दिया कि भाई ये बारह से तेरह सब डिवीजन है पूरे सिलेबस का, इसमें हर एक सब डिवीजन में एक दिन से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है, आज जैसे मतलब कंपीटिंग रिस्क में दुख है भी, या चार तो क्वेश्चन सॉल्व करेगा तीन घंटा लगेगा, दो घंटा ब्रेक लेगा, उसके बाद में बाकी सारा सब थोड़ा थोड़ा करके देखेगा तो भी तो हो जाएगा। एक दिन नहीं तो मान लो डेढ़ दिन, एक दिन में तो पूरा इसका बुकलेट बनता है, नया से बुकलेट बनता है, सेकंड टाइम बनाने जा रहा है, क्या बात कर रहा है। वो दो घंटा वाला पढ़ाई छोड़ दो, आधा घंटा बैठा फिर उठ गया, आधा घंटा बैठा फिर उठ गया, तो कोई तो फायदा नहीं होता सबसे कुछ भी, ठीक है। तो वो चीज अभी जॉब वॉब कुछ भी नहीं है, just think you are free now.
एंड एक और बात, एक और लास्ट बात, अगर आपको इंश्योरेंस सेक्टर में जॉब चाहिए जो कोर Actuarial जॉब माना जाता है, ठीक है, जितना नंबर लेके आ सकते हो ना इस पेपर में लेके आना। एक बात और बताते हैं, जैसे मान लो किसी का 65 आया, ये सब मेरा फाइंडिंग्स है, ये सब मेरा फाइंडिंग्स है, किसी का 65 आता है और किसी का 70 आता है, तो ये चीज समझ लेना, सिर्फ CM1 के लिए बोल रहा हूं, सिर्फ CM1 के लिए, ये वाला बच्चा 2% प्रोबेबिलिटी बढ़ा लिया अपना जॉब का। अब मान लो किसी का 75 आता है, यहां से ये बच्चा 5% प्रोबेबिलिटी बढ़ा लिया अपना जॉब का। किसी का 80 आता है, वो 15% प्रोबेबिलिटी बढ़ा लिया अपना। इस तरीके से एक सीवी आपको ऐसा नहीं मिलेगा, पूरा मार्केट में एक सीवी आपको ऐसा नहीं मिलेगा CM1 में 90 प्लस और जॉब नहीं मिला है, नहीं मिल सकता आपको सीवी। मतलब समझ रहे हो, ये, ये बार अपने आप को अपना पहला पेपर के लिए सेट करना होता है। अगर पहला पेपर में मान लो 85 आता है, 90 आता है, फर्स्ट सेकंड पेपर में क्या होता है, अपने उसी तरीके से अपने आप को देखते हैं कि यार अपने को आगे भी इसी बार को मेंटेन करना है, ठीक है। तो वो चीज है, it's a very important paper, एकदम अच्छे से पढ़ाई करो। And like whatever queries you are having, like you all can ask me if you are having any query right now, you can just raise hand. Okay, तो मतलब बोलने का मतलब this is the general advice, okay, how you all should proceed, proper allocation, proper sleep, ये सब सारे फैक्टर्स हैं। इनमें अगर एक भी फैक्टर कम होता है ना तो आपका सक्सेस नहीं मिलता है। सारे के सारे factors if you take at once, तब जाके आपको वो होता है, ठीक है। तो अभी आपको कुछ भी दिमाग में नहीं आना चाहिए। This is updated, okay, this is updated in the important updates video, and, uh, once you are, we'll be also sharing some of the videos on equipment check. Don't worry, everything will be shared in the group. Okay, exam details, don't worry at all, all the things will be shared in the group only. Okay, and one more important thing which I just recalled now, just try to be very attentive in the time when you are having your exam. Like let's say suppose your exam is from 3 to 6 or 2 to 5 or 10 to 1. Don't try to sleep at that point of time. Like the most effective study should be in that, uh, period, whatever your exam duration is, that part of the day. If you regularly sleep on that part of the day, on the exam day also you will feel sleepy. So that part of the day you should be very attentive. So make your schedule accordingly. Okay, so things should go like that. अगर टाइम मिलता है आप लोग मैट रीड कर सकते हो, ठीक है, मैट के पीछे के एग्जाम स्टाइल क्वेश्चंस आप लोग कर सकते हो। सो यही सारे रिसोर्सेज है जिसको आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपको क्विक रिवीजन करना है तो मेरे कंपाइलर के पीछे में वो दिया हुआ है, ठीक है, समरी नोट्स दिए हुए, आप उसको रीड कर लो, ठीक है। This is how you should go about with the syllabus right now. Okay, thank you all of you, all the best.